Hare Krishna dear devotees, we have started a new series जिसका नाम है Memorize the Shlokas. इस सीरीज में हम Bhagavad Gita और अन्य शास्त्रों से कुछ श्लोकास लेंगे और उनको याद करने का प्रयास करेंगे। इसमें आपको एक हफ्ता लगभग छः से सात दिन दिया जाएगा उस श्लोकास को याद करने के लिए। तो this is going to be a very interesting and very learning session and series. So I request all of you कि आप सब इन श्लोकास को स्मरण करने का, याद करने का प्रयास करें और प्रभुपाद की कृपा से प्रचार कार्य में आगे बढ़ें। So today's task is to memorize Bhagavad Gita का पहले अध्याय का पहला श्लोक। तो आप सब मेरे पीछे दोहराने का प्रयास कर सकते हैं और इस श्लोकास को, इस श्लोक को बार-बार दोहरा सकते हैं पांच दिन के लिए, so that you can remember it for the longer time. Dhritarashtra उवाच
धृतराष्ट्र उवाच।
धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे
धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे
समवेत युयुत्सव
समवेतयुयुत्सव।
मामकाः पाण्डवश्चैव
मामका पाण्डवश्चैव
किम् अकुर्वत संजय।
किम् अकुर्वत संजय।
धृतराष्ट्र उवाच
धृतराष्ट्र उवाच।
धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे
धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे
समवेत युयुत्सव
समवेतायुयुत्सव।
मामकाः पाण्डवश्चैव
मामका पाण्डवश्चैव
किम् अकुर्वत संजय।
किम् अकुर्वत संजय।
धृतराष्ट्र उवाच
धृतराष्ट्र उवाच।
धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे
धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे
समवेत युयुत्सव
समवेतायुयुत्सव।
मामकाः पाण्डवश्चैव
मामका पाण्डवश्चैव
किम् अकुर्वत संजय।
किम् अकुर्वत संजय।
इस श्लोक को आपने दिन में लगभग पंद्रह मिनट के लिए आपने प्रैक्टिस करनी है और अगर आप ये पांच दिन लगातार करते हैं तो आई एम एश्योरिंग यू कि आपको ये श्लोक आसानी से याद हो जाएगा। ये सिर्फ श्लोक संस्कृत श्लोक नहीं, आपको अनुवाद भी याद करना है और पढ़ना है। That is very easy. Dhritarashtra ने कहा, हे संजय, धर्मभूमि कुरुक्षेत्र में युद्ध की इच्छा से एकत्र हुए मेरे तथा पांडु के पुत्रों ने क्या किया। आप इसको इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं, इंग्लिश में भी, अ, इसको याद करना चाहे तो कर सकते हैं। So it is best to remember and recite it again and again, again and again every day. So if you are going to be consistent on that note, I am assuring you, Prabhupada की मर्जी से आप श्लोकाज, हम सब श्लोकाज बड़ी आसानी से याद करेंगे, जो हमारी प्रचार कार्य में काफी हेल्पफुल रहेगा। हरे कृष्णा, हरि बोल।